स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में आपके चार इंपॉर्टेंट डाउट को क्लियर करूंगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको एक बात बता दूं, कल मैंने एक वीडियो अपलोड किया था जिसमें बताया था कि b.tech अंतिम वर्ष की परीक्षा में टोटल पैंतीस हज़ार दो सौ बावन छात्रों का result घोषित हुआ है, जिसमें से 89% यानी कि इकतीस हज़ार चार सौ नौ छात्र उत्तीर्ण हुए हैं। उन सभी उत्तीर्ण छात्रों को मेरी तरफ से बेस्ट विशेष। अब हम बात करेंगे स्टूडेंट्स के चार बहुत ही इंपॉर्टेंट डाउट के बारे में, जिसमें छात्रों के मन में अभी भी एक डाउट बना हुआ है, अभी तक क्लियर नहीं हुआ है, और वह है ufm के केस के बारे में कि कब उनका ufm लग सकता है और किस केस में उनका ufm नहीं लगेगा। और कल से बहुत से छात्रों के मैसेज भी आ रहे हैं कि सर हमारा किस केस में ufm लग सकता है, किस केस में नहीं लगेगा। अब ये डाउट अचानक से कहाँ से उत्पन्न हुआ? मैंने कल ही एक वीडियो अपलोड किया था जिसमें मैंने जानकारी दी थी कि AKTU ने अभी भी कुछ छात्रों का result जारी नहीं किया है जो ufm के केस पे है। तो छात्र मुझसे कंटिन्यू मैसेज पूछ सकते हैं क्या हमारा भी ufm का केस हो सकता है। तो मैं आपको एक बात की क्लियर जानकारी दे दूं कि कुल पैंतीस हज़ार दो सौ बावन छात्रों का result जारी किया गया है, जिसमें मात्र और मात्र उनतीस छात्र ufm के केस पे हैं। अभी केस है उन पर ufm का, लेकिन अभी तक उन पर ufm लगा नहीं है। उनसे स्पष्टीकरण मांगा गया है। अगर छात्र अपना स्पष्टीकरण सेंड कर देते हैं और AKTU उनसे संतुष्ट हो जाता है तो उन पर से ufm का केस हट जाएगा। तो आप लोग को परेशान होने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। अब मैं आपको बता दूं कब ufm का केस लगने की संभावनाएं रहती हैं, कब नहीं रहती हैं। आपको नॉर्मल वार्निंग मिलती है, प्रॉक्टर आपको कुछ बोलता है या फिर आपसे बोल देता है दैट आप ufm के केस पे हैं, ऐसे पे ufm का केस नहीं लगता है। कब लगेगा, AKTU ने इसकी गाइडलाइंस भी निकाली थी। आपका ufm का केस कब बनेगा? जब आपको सिस्टम की तरफ से पच्चीस वार्निंग मिल जाती हैं और साथ ही प्रॉक्टर की तरफ से आपका एग्जाम चार बार पॉज कर दिया जाता है और साथ ही प्रॉक्टर को लगता है कि आप नकल कर रहे हैं या किसी और की मदद ले रहे हैं एग्जाम में, तो आपका केस है AKTU को फॉरवर्ड कर देता है। अब वो प्रॉक्टर के ऊपर डिपेंड करता है, तो ऐसे में आपके केस ufm के लिए जा सकता है, उसमें भी आपसे एक्सप्लेनेशन मांगा जाएगा। तो आप लोग परेशान मत हो, आप लोग इस नंबर को याद रखें कि पैंतीस हज़ार दो सौ बावन में केवल उनतीस छात्रों का ufm केस है और उनतीस ऐसे छात्र होंगे जिनका मोबाइल या कुछ चीटिंग मटेरियल कैमरे पे आया होगा, उन्हीं का केस ufm के लिए गया है। नहीं तो आप समझ सकते हैं कि पैंतीस हज़ार दो सौ बावन में केवल मात्र और मात्र उनतीस छात्रों का ही केस ufm के लिए क्यों गया है और result उनका क्यों रोका गया है। अब चलते हैं दूसरे डाउट की तरफ कि जिन छात्रों का ufm केस है, result जारी नहीं हुआ है, ऐसे छात्र करें क्या। कुछ छात्रों ने हमें मैसेज भी किया है, किया है कि छा कि सर हम लोग का जो result है जारी नहीं हुआ है और हमारा ufm का केस है, तो हम एक्सप्लेनेशन में क्या सेंड करें, फॉर्मेट क्या होगा। देखिए मैं आपको एक जानकारी दे दूं, कोई फॉर्मेट नहीं होता उसका। आपको जो मेल आईडी दी गई है उस मेल पर अपना नाम, अपना मोबाइल नंबर, अपनी ईमेल आईडी, साथ ही अपना रोल नंबर और कॉलेज का नाम, ये सारी डिटेल फिल करना है। इसके बाद लिखना है कि मान लीजिए आपको लगता है कि आपका मोबाइल कैमरे पे आया और इस वजह से आपका ufm केस बना है, तो आपको एक्सप्लेन करना है और एक्सप्लेन ऐसे करना है कि जिससे AKTU संतुष्ट हो। इसमें आपको किसी भी तरह अपनी गलती स्वीकार नहीं करनी है। और अगर आपको कोई डाउट हो, कुछ भी आपको मिसअंडरस्टैंडिंग हो, तो आप मुझसे Instagram पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। अब चलते हैं तीसरे डाउट की ओर। तीसरा डाउट क्या है छात्रों को, बहुत से छात्र हमें मैसेज कर रहे हैं कि सर हमारे तो हंड्रेड का marks का पेपर था, हमने इतने क्वेश्चन किए, हमें इतने कम marks क्यों मिले। सबसे पहले मैं आपको एक क्लियर जानकारी दे दूं कि आपका जो marks, जो मैक्सिमम marks है हंड्रेड नहीं, आपको सेवेंटी के एवज में marks दिए गए हैं। आपका पेपर में पचास क्वेश्चन पूछे गए हैं, हर पेपर हर क्वेश्चन दो टू marks का था, ठीक है। इस तरह से हंड्रेड marks का तो हुआ, लेकिन जो कैलकुलेशन किया गया है ए के टी यू ने सेवेंटी के एवज में ही आपको marks दिए गए हैं, तो आप सेवेंटी के एवज में ही अपने marks को कैलकुलेट करें। अब बात करते हैं चौथे doubt की, जिसमें कुछ छात्रों ने मुझसे कांटेक्ट कर बताया कि सर हमारी कॉलेज में पूरी फीस जमा ना होने के कारण कॉलेज वालों ने हमें उस प्रैक्टिकल एग्जाम में एब्सेंट कर दिया है, तो सर ऐसे में हमें क्या करना चाहिए। देखिए मैं पहले ही एक वीडियो अपलोड कर चुका हूं जिसमें मैंने क्लियरली बताया था कि अगर आपकी कुछ फीस बकाया है, आपने पूरी फीस जमा नहीं की कॉलेज में, तो आपको प्रैक्टिकल में वाइवा के लिए अलाउ नहीं किया जाएगा। हो सकता है कुछ दिनों बाद आपका लास्ट टाइम में वाइवा शेड्यूल, वाइवा की टाइमिंग शेड्यूल करा दी जाए और वाइवा आपका संपन्न करा दिया जाए। लेकिन अब तो फाइनल ईयर का result भी घोषित हो चुका है और आपके जो marks है, प्रैक्टिकल marks है, वो ए के टी यू भेज दिए गए हैं। एक बात ध्यान रखें, अगर आपके प्रैक्टिकल marks ए के टी यू भेज दिए जाते हैं, आपका result जारी हो जाता है, तो फिर इसके बाद उसमें कुछ भी नहीं होता है। आपको अपने कॉलेज में बात करनी चाहिए कि सर हमें क्यों एब्सेंट किया गया, हम फीस इस डेट तक जमा कर देंगे। फिर भी अगर नहीं मानते हैं और ऐसी कोई प्रॉब्लम आ रही है, आप फाइनल ईयर में हैं, तो आप एक रिस्क ले सकते हैं कि आप स्टूडेंट यूनियन सेल में अपने कॉलेज की कंप्लेंट कर सकते हैं कि आपकी फ़ीस जमा ना होने के कारण आपको एब्सेंट किया गया है। और ए के टी यू में भी एक मेल कर सकते हैं। इसके पहले भी कई स्टूडेंट्स ने कंप्लेंट किया था जिसमें कॉलेज को एक लाख का फ़ाइन लगा था। तो बस I hope कि ये चार doubt आपको क्लियर हो गए होंगे। कोई भी doubt फिर भी हो तो हमसे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें या फिर हमसे Instagram में भी कांटेक्ट कर सकते हैं। Wish you all the best, keep watching and subscribe the channel for more videos. Thank you.